भाई बहन का त्योहार Raksha Bandhan क्यों मनाया जाता है, क्या है परंपरा, क्या है इतिहास और क्या है इससे जुड़ी कहानी। नमस्कार, आप सभी को भाई बहन के विश्वास के इस पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। कहते हैं दुनिया में bhai behan ka pyar सभी रिश्तों से अलग है, इसका कोई मोल नहीं। भाई बहन का रिश्ता बड़ा ही प्यारा और नोकझोंक वाला होता है। यह एक ऐसा रिश्ता है जिसमें कितनी मर्जी लड़ाई क्यों ना हो, लेकिन कुछ ही देर में फिर ऐसे बात करने लगते हैं जैसे कुछ हुआ ही ना हो।
Raksha Bandhan हम क्यों मनाते हैं? आप लोगों में से बहुतों के मन में ये सवाल ज़रूर होगा। तो इसका जवाब है कि यह त्यौहार असल में इसलिए मनाया जाता है क्योंकि ये एक भाई का अपने बहन के प्रति कर्तव्य का इजहार होता है। मगर इस पर्व की शुरुआत कहाँ से हुई और कैसे हुई? हमारे संस्कृति के ये किस्से बताते हैं कि भगवान कृष्ण और द्रौपदी ने इस भाई बहन के अनोखे और पवित्र रिश्ते को धागे के बंधन में ऐसा बांधा कि विश्वास की वह डोर हमेशा हमेशा के लिए भाइयों की कलाई पर बंध गई। जी, कहते हैं कि लोगों की रक्षा करने के लिए भगवान कृष्ण को दुष्ट राजा शिशुपाल को मारना पड़ा था और इस दौरान कृष्ण के अंगूठे में गहरी चोट आई थी, जिसे देखकर द्रौपदी ने अपने वस्त्र को कृष्ण के अंगूठे पर बांधा और उनका खून बहने से रुक गया। कहते हैं कि तब भगवान कृष्ण द्रौपदी से इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने द्रौपदी के साथ भाई बहन का एक रिश्ता बना लिया। वहीं उन्होंने उनसे यह भी वादा किया कि समय आने पर वह उनकी मदद जरूर करेंगे और इस वचन को उन्होंने निभाया भी। जब कई वर्षों बाद द्रौपदी को कुरुसभा में जुए के खेल में पांडव हार गए, तब कौरवों के राजकुमार दुशासन ने द्रौपदी का चीरहरण करना शुरू कर दिया। तब कृष्ण ने आकर द्रौपदी की रक्षा की थी और उनकी लाज बचाई थी। चलिए, ये तो बात रही हमारी संस्कृति की, मगर एक और दिलचस्प किस्सा आपको बताते हैं जो शायद आपने भी नहीं सुना होगा। आपको यह जानकर ताज्जुब होगा कि देश के स्वतंत्रता संग्राम में भी Raksha Bandhan की अहम भूमिका रही है। जी, सही सुना आपने। अब वो भी जान लीजिए। कहते हैं कि स्वतंत्रता संग्राम में जन जागरण के लिए भी इस पर्व का सहारा लिया गया था। रविंद्रनाथ टैगोर ने बंग भंग का विरोध करते समय Raksha Bandhan त्योहार को बंगाल के लोगों के लिए आपसी भाईचारे और एकता के लिए इस पर्व का राजनीतिक उपयोग कर शुरुआत की थी।
अभी के लिए मेरे साथ सिर्फ इतना ही। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।